नमस्क्रा दोस्तों, स्वाकत है आपका मेरे से यूटूब चैनल पर, मैं हूँ डक्टर हिमान सुस्तोगी, मैं आज आपको बताओंगा कि अगर आपको अमरूद खाने से क्या फैदे होते हैं और क्या नुकसान होते हैं, और किन में अमरूद खाना परहिज होता है, और आप अगर आपको पपीता खाना है कि नहीं खाना है तो यह संपूर जानकारी बताएंगे अगर आपको अमरूद के बारे में जानना है अमरूद अगर आपको खाना है तो आप अमरूद खा सकते हैं अगर आपको कोई बिमारी नहीं मल के दौर में कोई बिमारी नहीं है तो आप अमरूद बेजिजग खा सकते हैं पेट साफ करने के लिए अमरूद बहुत ही अच्छा फल है अगर आप पेट में कोई व्यादी न है अब आपको कान्सी percent return लेकिन आपको यह कब जियत के अलावा आपको baua sound हो गया है और phisher हो गया है या फिर आपको बीघ Harley mats IGVD जैसे हो गई है या फिर जो व्यारते में ज ciertoर नहीं आपकर बार भांवा जैसे आपको पाइस जैसे तौह रही से नहीं करके तो इसा बिलकुल है दोस्तों क्योंकि अमरूト के अंदर जो और घ्रीम मार घौकिोल hm अनिधर के अरे अन्दर के मारक में रिवेता घ्रीम कर देते हैं इसके करना आपकी समस्य बढ़ जाते हैं, अगर आपको पायस है, तो आपको ब्लीडिंग जैसा ज्यादा होने की समस्य देखने मिलेगी, अगर आपको फिशर है, तो मल्तियाक के बाद देखा होगा, आपको जलन जैसी, या फिर दड़ जैसा, या फिर खुजलाहट जैसा, या आपको दिखने मिलेगा तो इन बीमारियों में आपको एकदम बंग देना चाहिए अमरूथ और पपीता पपीता कियो बंग करना चाहिए क्योंत घृषए नीया बंग करना चाहिए क्योंकि जो मल्क िमात्रा है बहुत ही जाड़ा आने लगती है जब ज़्यादा आएगे अगर मान लीजे आपके हाँ में कोई चोट लगा है तो आपको क्या करना चाहिए उस हाँ से थोड़ा कम कम कर लेना चाहिए और वैसे ही आपका जैसे आपका जो मल बनेगा ज्यादा बनेगा ज्यादा बनेगा तो तो आप बिल्कुल ये दोनों फल एवाइट करें अगर आपको पाइस फिशर या फिर आईवियस कोलाइटी जैसे विमारी है तो जानगारी अच्छी लगी हो चैनल को लाइज सब्सक्राइब जरू करिएगा दोस्तों और वीडियो को हो सेके सेर करिएगा धन्यवाद